सर्दियों के मौसम आते ही लोग बॉडी लोशन का इस्तेमाल करने लगते हैं। ज्यादातर महिलाएं मार्केट में मिलने वाली किसी भी बॉडी लोशन को अपनी चॉइस से लेकर यूज करने लगती हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। बॉडी लोशन का चुनाव करते वक्त आपको अपनी स्किन टाइप का ध्यान रखना चाहिए। आपको अपने लिए Body Lotion सेलेक्ट करने में हेल्प मिलेगी। वीडियो को पूरा जरूर देखेगा क्योंकि वीडियो के एंड में आपको Body Lotion के इस्तिमाल के सही तरीके की भी जानकारी मिलेगी। अभी सेही इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे। ताकि फ्यूचर में आने वाली सभी वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगर आपकी तवचा प्राकृतिक रूप से रूखी और ड्राई है तो इसको हाइडरेट रखने के लिए आपको अच्छे मोईशराइजर की जरूरत है। इसके लिए आपको ऐसा Body Lotion चाहिए जो जल्दी से स्किन में एब्सॉर्ब हो जाए। साथ ही जो क्रीम जेल फॉर्मुला हो जिससे आपकी तवचा अधिक समय तक हाइडरेटेड रह सके। इसके लिए आप काया स्किन क्लिनिक डेली लोशन का इस्तिमाल कर सकते हैं। इस Body Lotion को प्राकृतिक आम एक्स्ट्राक्ट और शिया बटर को मिला कर बनाया गया है। इसका इस्तिमाल करने से आपको सॉफ्ट स्किन टेक्स्चर मिलता है। साथ ही इसका यूनिक फॉर्मुला 24 घंटों तक स्किन को मौिस्चराइज करता है और तवचा को ड्राई होने से बचाता है। ऐसे में सर्दियों के लिए ये बेस्ट बॉडी लोशन है। इसके साथ ही आप निविया स्मूद मिल्क बॉडी लोशन का इस्तिमाल भी कर सकते हैं। इसमें गिनको एक्स्ट्राइट, शिया बटर, हाइड्रा आइक्यू और विटामिन E का इस्तिमाल किया गया है। जो आपके स्किन को स्मूद और मॉइस्टराइज रखता है। इसकी माइल्ड खुश्बू और नॉन ग्रीसी होना भी आपको जरूर पसंद आएगा। इसके अलावा आप अपने ड्राइ स्किन के लिए बील्सीसी बॉडी लोशन का भी यूज कर सकते हैं। इस बॉडी लोशन में आपको बादाम के तेल के फाइदे मिलते हैं, जो आपकी तवचा को मॉइस्टराइज रखने में मदद करता है। साथ ही इसमें UVR प्रोटेक्शन फॉर्मूला होता है, जो आपको सन टैनिंग और फोटो एजिंग से भी बचाता है। इस तरह से आप अपने dry skin के लिए इन तीनों body lotion में से कोई एक यूज कर सकती है। ये तीनों body lotion easily market में मिल जाते हैं या आप इसे on a line भी मांगा सकते हैं। इनकी link आपको वीडियो के description box में मिल जाएगी। अब आईए जान लेते हैं body lotion लगाने के सही तरीके के बारे में। सबसे पहले गर्म पानी से 5-10 मिनट के लिए shower लें या फिर अच्छे से नहा लें। अब खुद के शरीर को किसी मुलायम तॉलिये ये अच्छे से सुखा लें। इसके लिए आप तॉलिये को तुचा पर रब ना करें बलकि हलके हाथ से पैट करें ताकि आपके शरीर पर मौझूद पानी को तॉलिया सोख लें। अब अपनी body पर lotion को अच्छे से लगा लें। ध्यान रहे कि आप अपनी पूरी body पर खास तोर पर हाथ और पैरों पर अच्छी तरह से lotion लगाएं। lotion के अच्छी तरह से त्वचा में absorb होने तक इंतजार करें। एक बार lotion पूरी तरह से skin में absorb हो जाए तो अपने कपड़े पहन लें और बस आप तयार हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद।